सो, आज के video में हम बात करेंगे इंडियन railway में अगर आप जॉब करना चाहते हैं, computer Science फील्ड से अगर आप बिलोंग करते हैं, अगर आपने computer Science में degree या diploma लिया हुआ है तो आप इंडियन railway में कौन-कौन सी पोस्ट हैं जिन पर आप अप्लाई कर सकते हैं, जिनके लिए notification रिलीज होता है, कौन से railway एग्जाम्स हैं जहां पर आप आवेदन कर सकते हैं। क्योंकि देखिए degree लेवल पर जो पोस्ट रहती हैं वो ज़्यादातर सभी कैंडिडेट को पता ही है। rrb की तरफ से जो एनटीपीसी notification रिलीज किया जाता है मोस्टली कैंडिडेट, क्योंकि वहां पर एनी ग्रेजुएट कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं एनटीपीसी की जो पोस्ट रहती है ग्रेजुएट लेवल की। आप सभी अच्छे से जानते हैं उन सभी पोस्ट के बारे में, और जो नहीं जानते हैं उनको मैं यहाँ पर बता दूं कि railway रिक्रूटमेंट बोर्ड rrb के द्वारा एनटीपीसी का notification रिलीज किया जाता है, जिसमें कि ट्वेल्थ और ग्रेजुएट दोनों लेवल की पोस्ट रहती हैं। तो ऐसे में अगर आपने computer Science से degree या diploma किया हुआ है, degree ली हुई है, तो आप ग्रेजुएट लेवल की पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद भी rrb ntpc के अलावा भी कुछ पोस्ट हैं, कुछ एग्जामिनेशन हैं इंडियन railway की तरफ से जो कंडक्ट कराए जाते हैं और वहां पर आप आवेदन कर सकते हैं अगर आपने computer Science या इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में कोर्स या degree या आपने diploma लिया हुआ है, बीएससी अगर आपने किया हुआ है, pgdca अगर आपने किया हुआ है, पोस्ट ग्रेजुएट diploma जो रहता है pgdca computer एप्लीकेशन में, वो भी अगर आपने किया हुआ है तो भी आप आवेदन कर सकते हैं। इंडियन railway में अलग-अलग डिपार्टमेंट्स होते हैं एंड हम सभी जानते हैं कि अभी जो इंडियन railway की वैकेंसीज आएंगी, क्योंकि देखिए अभी तो डिपार्टमेंटल भर्ती चल रही है, अभी जो फ्रेशर कैंडिडेट हैं डायरेक्ट रिक्रूटमेंट notification रिलीज नहीं होगा फ्रेशर कैंडिडेट के लिए, अभी डिपार्टमेंटल भर्ती होगी, उसके बाद जो पोस्ट बचेंगी उस तब आपका जो डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है उसके लिए notification रिलीज किया जाएगा। तो ऐसे में आप कौन-कौन सी पोस्ट के लिए एलिजिबिलिटी रखेंगे आपको पहले से मालूम होना चाहिए, क्योंकि चार साल बाद 2019, 18 एंड 19 में वैकेंसीज आई थी, उसके बाद अब notification इसका आएगा। तो सभी डिपार्टमेंट्स में वैकेंसीज आएंगी। तो ऐसे में आप एक डिपार्टमेंट को पकड़ के अगर बैठते हैं, बाकी के लिए भी आप एलिजिबल हैं और आपको नॉलेज ना हो तो ये आपके साथ नहीं होना चाहिए। आपको जानकारी होना चाहिए कि कौन-कौन से एग्जामिनेशन के लिए हम एलिजिबल रहेंगे। तो computer Science के लिए आज के video में हम computer Science के लिए कवर करने वाले हैं। इसके अलावा अदर किसी स्ट्रीम से आपने किया है या diploma या अदर किसी भी Topic पर आप चाहते हैं कौन सी पोस्ट है जिसके लिए हम एलिजिबल होते हैं, तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं उस पर भी video अपलोड कर दूंगी। ओके, सो अगर आप भी इंटरेस्टेड हैं, आप भी computer Science फील्ड से हैं, video एंड तक देखेगा। Video अगर आपको अच्छा लगता है, पसंद आता है, video को लाइक एंड शेयर कीजिएगा। हेलो एवरीवन, मैं हूं आस्था, वेलकम करती हूं आप सभी का अपने YouTube channel government job genuine notification.
देखिए, सबसे पहले तो हम वही लेंगे जिनको नहीं पता है उनको मैं बता दूं कि railway के द्वारा rrb, rrb मीन्स होता है railway रिक्रूटमेंट बोर्ड, rrb के द्वारा एनटीपीसी पोस्ट, देखिए टेक्निकल पोस्ट के लिए अलग रिक्वायरमेंट रहती है। हम एनटीपीसी की इसलिए बात कर रहे हैं क्योंकि यहाँ पर एनी ग्रेजुएट कैंडिडेट जो ग्रेजुएशन लेवल की पोस्ट रहेंगी उनके लिए एनी ग्रेजुएट कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। तो ऐसे में अगर आप computer Science फील्ड से हैं, IT से हैं, तो भी आप यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं rrb ntpc ग्रेजुएट लेवल की पोस्ट के लिए। सो, एक तो यही है क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर और इसमें सबसे ज़्यादा वैकेंसीज रिलीज होती हैं क्योंकि ये ग्रुप सी की पोस्ट है और ट्वेल्थ और ग्रेजुएट दोनों लेवल की पोस्ट मिलकर के इस इस एग्जामिनेशन के थ्रू फिल की जाती हैं, तो इसमें ज़्यादा वैकेंसीज आती हैं। इसके अलावा आप कौन सी पोस्ट के लिए एलिजिबल रहेंगे, कौन सा railway एग्जामिनेशन आप दे सकते हैं, अभी हम यही कवर करेंगे। उसके बाद जब आपको लगता है तो आगे की इंफॉर्मेशन के लिए आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। सो, इसके अलावा इंडियन railway के द्वारा एग्जामिनेशन इंजीनियरिंग फील्ड में जो notification रिलीज होता है इसमें आपका इलेक्ट्रॉनिक्स एंड एलिड इंजीनियरिंग के लिए आता है। ये एग्जामिनेशन है जिसके लिए computer Science एंड इंजीनियरिंग वाले कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं, computer इंजीनियरिंग वाले आवेदन कर सकते हैं, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी वाले, computer Science से अगर आपने किया हुआ है बीएससी वगैरह तो भी आप इसमें आवेदन कर सकते हैं, या आपने ऊपर जो स्ट्रीम दी गई है इससे सब कॉम्बिनेशन वाली जो सब स्ट्रीम्स हैं उनसे भी किया है तो भी आप आवेदन कर सकते हैं। तो rrb ntpc के लिए आप एलिजिबल होते ही हैं। उसके अलावा आप इलेक्ट्रॉनिक्स एंड एलिड इंजीनियरिंग, अब इलेक्ट्रॉनिक्स क्या है, इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए अलग रहेगा जो आगे इंजीनियरिंग में रहेगा, लेकिन यहाँ इस जो एग्जामिनेशन के लिए notification रिलीज होता है वहां पर भी आप एलिजिबल होते हैं। इसके अलावा आप अप्लाई कर सकते हैं इंजीनियरिंग जो फील्ड रहती है उसी के साथ में यहाँ पर ये इस पोस्ट के लिए ये एग्जामिनेशन भी कराया जाता है जिसमें computer science and information technology के लिए रहता है। अब इसमें अगर आपने बीई बीटेक computer Science से किया है तो भी आप आवेदन कर सकते हैं, बीई बीटेक इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से किया है तो भी आप आवेदन कर सकते हैं। आपने pgdca किया है, post graduate diploma in computer application, आप किसी भी सब्जेक्ट से आपने अपना ग्रेजुएशन कर लिया, उसके बाद अगर आपने pgdca भी किया हुआ है तो भी आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। अब ये जो एग्जाम है ये एनटीपीसी के द्वारा फिल नहीं किया जाता है, इसके लिए आप इंजीनियरिंग फील्ड में जो notification आता है, जूनियर इंजीनियरिंग का notification आता है, उसी के साथ में ये एग्जामिनेशन भी कंडक्ट कराया जाता है। बीएससी अगर आपने computer Science से किया हुआ है तो आप यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। बीसीए आपने किया है या डीओईएसीसी बी लेवल का थ्री ईयर का कम से कम जो ड्यूरेशन का कोर्स रहता है वो अगर आपने किया है तो भी आप यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। तो इसमें आप rrb ntpc तो आप कर ही सकते हैं एनी ग्रेजुएट, लेकिन जो जूनियर इंजीनियरिंग की, क्योंकि जो computer Science से बीएससी वगैरह किए हुए हैं वो जूनियर इंजीनियरिंग का सुनकर उनको लगता है कि ये इंजीनियरिंग फील्ड की वैकेंसीज है और इसके लिए वो नोटिस notification जो आता है उसको ही वो नहीं देखते हैं, है ना। लेकिन ऐसा नहीं है, जूनियर इंजीनियरिंग का जब vacancy आएंगी इंडियन railway में तो आप उस नोटिस को देख लीजिएगा। वैसे मैं तो वीडियो अपलोड करूंगी ही, आप उस नोटिस को एक बार देख लीजिएगा, क्योंकि इंजीनियरिंग के साथ में ही आपको computer science and information technology का भी एग्जामिनेशन के लिए नोटिस आता है, साथ में आता है। प्रीवियस जो नोटिस था 2019-18 में, साथ में ये नोटिस आया था junior engineering, IT and other engineering, अ, अ, जो सब्जेक्ट्स हैं उनके लिए था, और साथ में यहाँ पर कंप्यूटर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के लिए भी आया हुआ था। तो आप उसका नोटिस भी देख लिया कीजिए, उसमें आया या नहीं। और इसमें अगर computer science and information technology के लिए आएगा तो वहाँ पर आप बीएससी वाले भी अप्लाई कर सकेंगे, pgdca वाले भी, बीटेक वाले भी, information technology, B BTech computer science, या आपने ये कोर्सेज किया हुआ हो। ओके, सो ये जानकारी आपको देना जरूरी था क्योंकि आपको इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए कि आप जिस फील्ड से बिलोंग कर रहे हैं उस फील्ड के साथ में आप इंडियन railway की किस-किस, अ, पोस्ट के लिए, कौन से एग्जामिनेशन के लिए आप एलिजिबिलिटी रखते हैं। तो यहाँ पर मैंने computer Science के लिए और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के लिए बताया। इसके अलावा और भी अदर, अ, किसी भी, अ, सब्जेक्ट्स या किसी डिपार्टमेंट से रिलेटेड आप चाहते हैं इंडियन railway जॉब या अदर किसी डिपार्टमेंट, आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो, इसके लिए एलिजिबिलिटी क्या है, सैलरी क्या रहेगी, एग्जाम पैटर्न क्या रहेगा, अगर आप चाहते हैं computer Science से रिलेटेड जो मैं पोस्ट आपको अभी बताई हूँ एग्जामिनेशन, इनका पूरा प्रोसेस, तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो। ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट आएंगे तो मैं इस पर भी वीडियो अपलोड कर दूंगी। एंड आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, हेल्पफुल रहा हो। वीडियो हेल्पफुल रहा हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिएगा। Thank you.